हेलो फ्रेंड्स, आज के सेशन में हम देखने वाले हैं टैब के बारे में, tabs कैसे क्रिएट करना है, tablayout को यूज़ कैसे करना है, कहाँ यूज़ आता है, कहाँ आप यूज़ कर सकते हो, और अगर आपको अपने प्रोजेक्ट में कहीं पे भी टैब यूज़ करना है, tabs लगाना है, टैब वाला जो लेआउट है वो यूज़ करना है, टैब वाली फंक्शनैलिटी जो है वो अपने प्रोजेक्ट में कहीं इंटीग्रेट करनी है, तो वो कैसे आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले देख लेते हैं tablayout दिखता कैसा है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये हमारा एक डमी प्रोजेक्ट दिखेगा, जिसमें आप देख सकते हैं ऊपर की साइड में जो आपका जस्ट एक्शन बार के नीचे जो एक्शन बार की साइज जितना ही, हाइट जितना ही एक व्यू दिख रहा है, वो आपका एक्चुअल में tablayout है, जहाँ पे मल्टीपल tabs आते हैं। देन उसके नीचे जो आपको दिख रहा है वो आपका व्यू पेजर है। अब tablayout जब भी हम यूज करते हैं तब हम यूज किस लिए कर रहे हैं कि हम एक ही एक्टिविटी में मल्टीपल व्यूज दिखा रहे हैं, मतलब मल्टीपल लेआउट्स दिखा रहे हैं। और जब भी हमें ऐसा कुछ करते हैं तो हम किसका यूज करते हैं, फ्रेगमेंट का यूज करते हैं। तो मल्टीपल फ्रेगमेंट्स को लोड करने के लिए रन टाइम पे हम यूज करते हैं फ्रेम लेआउट का। लेकिन जब भी हम tablayout को यूज करेंगे तो हम यूज करेंगे व्यू पेजर को। क्यों यूज करेंगे व्यू पेजर, और व्यू पेजर होता क्या है? एक्चुअल में व्यू पेजर क्या करता है, स्लाइड वाला जो ऑप्शन है आपका वहां काम आता है। जब भी आपको कोई इमेज स्लाइडर बनाना है या गैलरी ऐप बनानी है तब भी हम व्यू पेजर का यूज करेंगे। तो tabs के अंदर आप देखेंगे कि टैब के क्लिक पे तो लेआउट चेंज होता ही है, मतलब जो आपका फ्रेगमेंट है वो चेंज होता ही है। लेकिन अगर आप स्लाइड कर दें तो स्लाइड वाला ऑप्शन भी अवेलेबल रहता है टैब के अंदर। तो इसीलिए जब भी हम टैब यूज करते हैं तब हम क्या यूज करेंगे, व्यू पेजर को यूज करेंगे। तो कैसे आप tablayout को इंटीग्रेट कर सकते हैं आपके एंड्रॉयड के प्रोजेक्ट के अंदर, तो चलते हैं Android Studio की तरफ। तो यहाँ पे हमारा Android Studio ओपन हो चुका है। अब यहाँ पे मैं एक नया प्रोजेक्ट क्रिएट कर रहा हूँ, ठीक है। आपका कोई खुद का कोई प्रोजेक्ट है उसमें आप क्रिएट कर चुके हो, उसके अंदर कोई एक्टिविटी में अगर आपको टैब इंटीग्रेशन करना है तब भी आप कर सकते हैं। मैं सिर्फ आपको एक नया प्रोजेक्ट पे इसलिए सिखाता हूँ ताकि आपको पता चले कि स्क्रैच से शुरू किया गया है, ठीक है। तो यहाँ पे हमारा प्रोजेक्ट क्रिएट हो चुका है। तो सबसे पहले हम चलते हैं एक्सएमएल के अंदर, जहाँ पे हम डिज़ाइन करने वाले हैं। अब क्योंकि मैं यहाँ पे दो लेआउट्स यूज़ करने वाला हूँ, जो हमारा लेआउट होगा दो चीज़ों में डिवाइड होगा। पहला वाला जो पार्ट रहेगा वो टैब का रहेगा, जहाँ पे tabs दिखेंगे, और दूसरा वाला जो पार्ट रहेगा वो आपका रहेगा व्यू पेजर का, जहाँ पे हम फ्रेगमेंट्स को शो करेंगे, ठीक है। तो उसके लिए मैं क्या कर लेता हूँ, यहाँ पे लीनियर लेआउट को यूज़ कर लेता हूँ, क्योंकि लीनियर लेआउट में एक प्रॉपर्टी होती है ओरिएंटेशन, जहाँ से मैं वर्टिकल करते ही ऑटोमेटिकली एक के नीचे एक आ जाएंगे दोनों। तो मैं यहाँ पे लीनियर लेआउट यूज़ कर रहा हूँ। अब सबसे पहले आपको यहाँ पे tablayout लेना है, तो आपको एक टैग स्टार्ट करना है और यहाँ पे tablayout लेने की कोशिश करनी है। जैसे ही मैं tablayout पे जा रहा हूँ तो कोई ऑप्शन नहीं दिख रहा है मेरे को, टेबल लेआउट आ रहा है लेकिन tablayout नहीं आ रहा है। तो क्योंकि tablayout Android के अंदर आता जरूर है, लेकिन बाय डिफॉल्ट आपको Android Studio में मिलेगा नहीं। उसके लिए आपको डिज़ाइन लाइब्रेरी को इंटीग्रेट करना पड़ेगा। तो अब डिज़ाइन लाइब्रेरी कहाँ से आएगी या उसकी इंप्लीमेंटेशन डिपेंडेंसी क्या है, तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं। सीधा सा आपको यहाँ पे पैलेट दिख रहा है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे कंटेनर्स के अंदर आप देखेंगे ये रहा देखो tablayout, कंटेनर्स पे जाना है और यहाँ tablayout आपको ऑप्शन मिल जाएगा। इसके आगे आप देखेंगे कि डाउनलोड का ऑप्शन है। अगर ये डाउनलोडेड होती डिपेंडेंसी तो यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन नहीं आता, दैट मीन्स आपको यहाँ पे डाउनलोड करना पड़ेगा। तो इस पर क्लिक कर देना। क्लिक करने से पहले आपको ध्यान रखना है कि इंटरनेट ऑन है कि नहीं है, तो आप चेक कर लें कि इंटरनेट ऑन होना चाहिए, तभी ये डिपेंडेंसी जो है वो इंटीग्रेट हो पाएगी। तो आप इसको क्लिक करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन आएगा, do you want to add this library, ये एंड्रॉयड लाइब्रेरी है, ओके कर दीजिए। मैं आपको बताऊंगा प्रोजेक्ट के अंदर ग्रेडल स्क्रिप्ट्स के अंदर मॉड्यूल ऐप के अंदर आपको ये मिलेगा। बिल्ड और ग्रेडल फाइल के अंदर आप जाके जब देखेंगे तो ये जो डिज़ाइन वाली जो लाइब्रेरी है वो इस मॉड्यूल के अंदर आपको मिल जाएगी। डिपेंडेंसीज के अंदर आप देखेंगे मटेरियल नाम से ये रही आपकी डिज़ाइन, ठीक है। अगर आप एंड्रॉयड एक्स वर्जन अपडेटेड है, मोस्टली केसेस में आपके केस में यही होगा क्योंकि अभी जितने भी नए अपडेट्स आए Android Studio के अंदर उसमें आपको एंड्रॉयड एक्स मिल जाएगा। लेकिन अगर आप पुराने वर्जन पे Android Studio के या एंड्रॉयड एक्स अपडेटेड नहीं है तो वहाँ पे डिज़ाइन लाइब्रेरी नाम से होगा, Android dot app dot design colon support ऐसे करके आपकी एक डिपेंडेंसी होगी, ठीक है। यहाँ पे चेंज कर दिया गया एंड्रॉइड एक्स के अंदर, उसको मटेरियल नाम से प्रोनाउंस किया जाता है, तो इसलिए इसकी जो लाइब्रेरी है com dot google dot android dot material colon material colon जो वर्जन है वन पॉइंट टू पॉइंट वन, ठीक है। तो अगर आपको ये याद रखना है तो आप याद रख सकते हैं, याद मतलब इन द सेंस नोटपैड में आप कहीं पेस्ट करके रख सकते हैं, बट फिर भी आपको इंटरनेट की ज़रूरत पड़ेगी, ठीक है। तो ये मैनुअल तरीका होता है कि आप ये लाइन यहाँ पे लाके पेस्ट कर दें, फिर यहाँ पे सिंक नाउ का ऑप्शन आता है, आप सिंक नाउ पे जैसे ही क्लिक करेंगे इंटरनेट उस समय भी ऑन होना चाहिए, मतलब उसके लिए भी इंटरनेट चाहिएगा क्योंकि ये पर्टिकुलर पाथ से आपकी जो एंड्रॉयड की लाइब्रेरी है वो डाउनलोड होगी, फिर इसके साथ इंटीग्रेट होगी, ठीक है। देन आप इसको अपने प्रोजेक्ट में यूज़ कर सकते हैं। तो अब मैं एक्सएमएल में आ जाता हूँ और अब मैं यहाँ पे कंट्रोल स्पेस करूँगा तो आपको दिखेगा कि यहाँ पे एक com dot google dot android dot material dot tabs dot tab layout आ चुका है। तो इसको हम यूज़ करने वाले हैं टैब के लिए। यहाँ पे विड्थ वाइज इसको मैं मैच पेंट कर दूंगा और हाइट वाइज मैं इसको रैप कंटेंट कर दूंगा। अब पहला तरीका तो ये होता है कि आप इसके अंदर टैब आइटम बनाएंगे और यहाँ पे अपने जितने भी टैब्स है वो आप यहाँ प्लेस कर सकते हैं टैब आइटम के थ्रू, ठीक है। बट ये तरीका जो है ये डायनामिक तरीका नहीं है। डायनामिक तरीका इन द सेंस कि मैं रन टाइम पे अगर इसको सेट करना चाहूँ कितने टैब्स हैं या जितने मेरे फ्रेगमेंट्स हैं उतने ही मेरे टैब्स हो, और प्लस जिनके ऊपर नेम्स जो है वो मैं वहीं पे सेट करना चाहूँ, तो इसलिए मैं क्या करने वाला हूँ, यहाँ पे मैं स्टैटिक यूज़ नहीं करूँगा, मैं इसको यहीं पे क्लोज कर दूंगा और इसकी एक आईडी दे देता हूँ मैं, क्योंकि रन टाइम पे इसका यूज़ आने वाला है, ठीक है। तो मैंने सिर्फ इसका नाम टैब दिया है। तो हम यहाँ पे क्या करने वाले हैं, हम चाह चाहें तो इस tablayout के अंदर ही फर्दर टैब आइटम्स बना सकते हैं, ठीक है। बट रन टाइम पे क्यों बना रहा हूँ, क्योंकि रन टाइम पे मेरे को मेरे फ्रेगमेंट्स के बारे में पता चलेगा। हो सकता है कि डायनामिक करना हो तो आप मल्टीपल रन टाइम पे एक और फ्रेगमेंट क्रिएट करना हो, तो इसीलिए मैंने यहाँ पे इसको टैब आइटम नहीं बनाया। हम व्यू पेजेस जैसे सेट करेंगे तो व्यू पेजेस सेट करने के लिए एक एडेप्टर यूज होता है। हम उसी एडेप्टर के अंदर टैब्स के काउंट डिफाइन करेंगे और टैब्स के टाइटल क्या देना है वो डिफाइन करेंगे।
तो अब दूसरा पार्ट क्या है आपका, दूसरा पार्ट है व्यू पेजर। तो व्यू पेजर आपको सपोर्ट लाइब्रेरी से मिल जाता है, आपको सिर्फ व्यू पेजर लिखना है तो यहाँ पे आपको मिल जाएगा Android X dot view pager dot widget dot view pager. आपको व्यू पेजर लेना है, व्यू पेजर टू नहीं लेना है। दोनों अपग्रेडेड वर्जन है। व्यू पेजर टू जो है वो स्लाइटली अपग्रेडेड वर्जन है ऑफ व्यू पेजर, ठीक है। मैं उसका भी एक अलग सेशन में हम पढ़ेंगे व्यू पेजर टू के बारे में। तो अभी हम देखने वाले हैं व्यू पेजर नॉर्मल और जो tabs है। तो अभी के लिए हम व्यू पेजर ही लेंगे, ठीक है। यहाँ पे हम कर देते हैं मैच पेरेंट और इसको भी कर देते हैं मैच पेरेंट। पूरी स्क्रीन पे आना चाहिए बची हुई। यहाँ पे मैं इसको हटाता हूँ तो आपको आइडिया हो जाएगा। एंड इसकी भी हम आईडी दे देते हैं, आईडी इसका कर देते हैं। अभी आप देखेंगे कि बाय डिफॉल्ट जो आपका व्यू पेजर है वो राइट हैंड साइड में चला गया है, क्योंकि लीनियर लेआउट का जो डिफॉल्ट ओरिएंटेशन होता है वो हॉरिजॉन्टल होता है। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, ओरिएंटेशन वर्टिकल कर देना है, क्योंकि हम नीचे जाते हैं, मतलब कि टैब ऊपर आए और ऑटोमेटिकली जो आपका व्यू पेजर है वो यहाँ नीचे आ जाए। एक और चीज़ यहाँ पे टैब के अंदर जो हाइट है, जैसे ही मैंने रैप किया तो जो इसकी ऑटोमेटिक साइज होती है एक टैब की, हल्की सी कम होती है आपके एक्शन बार से, यानी कि टूल बार से जो हाइट है वो थोड़ी सी कम होती है। अगर आपको एक्शन बार जितनी साइज लेनी है तो वो भी आप ले सकते हैं। कैसे लेंगे, question mark A T T R slash action bar size. तो एक्शन बार साइज में आप देख सकते हैं एक्शन बार साइज, और अगर मैं रैप कंटेंट करता हूँ तो टैब और एक्शन बार साइज के अंदर हल्का सा हाइट के अंदर डिफरेंस होता है, छोटा सा डिफरेंस होता है। वो ये होता है कि टैब आपका हाइट में थोड़ा सा छोटा होता है, जबकि एक्शन बार हाइट में थोड़ा बड़ा होता है। एक्शन बार की जो हाइट है वो मैच करती है आपके बॉटम नेविगेशन से। जब हम बॉटम नेविगेशन इंटीग्रेट करेंगे तो मैं आपको बताऊंगा जो बॉटम नेविगेशन की जो हाइट है वो आपकी एग्जैक्टली सेम होती है एक्शन बार की साइज से। तो अभी के लिए मैं यहाँ पे रैप करता हूँ, तो हल्की सी स्लाइटली आपको छोटी लगेगी साइज टैब की, जो tablayout की होती है। तो यहाँ पे डिज़ाइन वाइज मेरा काम हो चुका है, मतलब ऊपर की साइड में tablayout लगा दिया मैंने और नीचे की साइड में व्यू पेजर लगा दिया, जहाँ पे स्लाइडर भी लगेगा और वहाँ पे फ्रेगमेंट्स भी स्विच होंगे। तो अब हमारा काम स्टार्ट होता है मेन एक्टिविटी के अंदर। तो यहाँ पे मैंने दोनों चीज़ों की आईडी फाइंड करनी है। तो एक तो मैंने tablayout लिया है और दूसरी चीज़ ली है व्यू पेजर। तो इन दोनों की सबसे पहले तो हम आईडीज फाइंड कर देते हैं। तो दोनों की आईडीज हमने यहाँ पे फाइंड कर दी है। अब क्वेश्चन आता है कि टैब और व्यू पेजर को आपको सेटअप करना है, तो सबसे पहले हमको व्यू पेजर को सेटअप करना होगा और उसको भी सेटअप करने से पहले हमको फ्रेगमेंट बनाने पड़ेंगे। तो पहले हम फ्रेगमेंट बना लेते हैं, क्योंकि हमको पहले से डिसाइड करके रखना पड़ेगा कि हमको कितने tabs चाहिए। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपकी एक्टिविटी के अंदर आपको तीन फ्रेगमेंट्स दिखाने हैं तो आप पहले से तीन फ्रेगमेंट्स बनाएंगे, तीनों पे अलग अलग चीज़ करेंगे, वो तीनों फ्रेगमेंट बना के रखेंगे, ठीक है। या आप जब व्यू पेजर को सेट करें तब तब आपके पास में फ्रेगमेंट्स होने चाहिए, इसलिए मैं पहले ही फ्रेगमेंट्स बना देता हूँ। तो यहाँ पे मैं क्या करने वाला हूँ, तीन फ्रेगमेंट क्रिएट करने वाला हूँ। न्यू पे जाना है, फ्रेगमेंट में जाना है, यहाँ पे ब्लैंक फ्रेगमेंट।
इसका नाम मैं दे देता हूँ चैट। जैसा कि मैंने आपको फ्रेगमेंट सेशन में बताया था, फ्रेगमेंट वाली क्लास में, कि आपको सिर्फ दो मेथड्स जो है वो यहाँ पे ज़रूरत पड़ती है, बाकी मेथड्स की अभी रिक्वायरमेंट नहीं है तो मैं उसको हटा देता हूँ। जैसे कि एक आपका जो कंस्ट्रक्टर है वो और दूसरा ऑन क्रिएट व्यू, बाकी किसी की भी रिक्वायरमेंट नहीं है। वो रिक्वायरमेंट तब होती है जब आपको आर्ग्यूमेंट्स वैल्यू जो है, मतलब कि एक एक्टिविटी से डेटा को ट्रांसफ़र करना होता है, डेटा पास करना होता है फ्रेगमेंट के अंदर या फ्रेगमेंट से दूसरे फ्रेगमेंट में पास करना होता है। बट अभी हमको उसकी कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, तो आप जो अनयूज कोड है या तो आप कमेंट कर सकते हैं या फिर आप डिलीट भी कर सकते हैं, और अगर आप रखना चाहें तो रख भी सकते हैं, कोई इश्यू नहीं है। बट उससे आपका जो कोड है जहाँ पे आप कुछ काम ही नहीं कर रहे हैं वो इररिलेवेंट कोड वहाँ पे रहेगा, तो इसलिए मैंने उसको क्लीन अप कर दिया, ठीक है। तो अभी हम क्या करेंगे, डिज़ाइन वाइज मैं कुछ काम नहीं कर रहा हूँ क्योंकि मैं सिर्फ आपको बता रहा हूँ कि कैसे टैब को इंप्लीमेंट करना है। डिज़ाइन आपकी रहेगी कि इस पर्टिकुलर फ्रेगमेंट में आपको क्या डिज़ाइन करना है, दूसरे फ्रेगमेंट में आपको क्या डिज़ाइन करना है, तीसरे फ्रेगमेंट में आपको क्या डिज़ाइन करना है। ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, पर्सन टू पर्सन वेरी करता है कि वो उसमें पर्टिकुलर क्या करना चाहता है, ठीक है। हम सिर्फ ये देख रहे हैं कि मैं जो मल्टीपल फ्रेगमेंट्स हैं उनको टैब्स के ऊपर कैसे सेट करना है, उनको स्लाइड कैसे करना है, एक परफेक्ट जो आपका टैब इंप्लीमेंटेशन होता है वो कैसे होता है। तो इसीलिए मैं क्या कर रहा हूँ, सिर्फ और सिर्फ लेआउट का जो कलर है, मतलब बैकग्राउंड कलर जो है वो चेंज कर देता हूँ, ताकि हमको आइडिया रहे कि ये कौन सा है, ये फ्रेगमेंट कौन सा है, दूसरा फ्रेगमेंट कौन सा है, तीसरा फ्रेगमेंट कौन सा है। तो मैं यहाँ पे थ्री फ्रेगमेंट्स बनाऊंगा। उससे पहले मैं यहाँ पे इसका थोड़ा जो बैकग्राउंड है वो चेंज कर देते हैं अपन। जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है, फ्रेम लेआउट ज़रूरी नहीं है आप फ्रेम लेआउट रखें, आप कोई भी लेआउट यूज़ कर सकते हैं जैसा आपको रिक्वायर्ड है, ठीक है। बाय डिफॉल्ट क्योंकि ये फ्रेगमेंट क्रिएट किया है तो उसमें बाय डिफॉल्ट जो रूट टैग आता है वो फ्रेम लेआउट आता है। इसी टेक्स्ट व्यू को यूज़ कर लेते हैं और यहाँ पे ये आपका स्ट्रिंग से थ्रू कॉल हो रहा है, यानी हार्ड कोडेड टेक्स्ट था जो स्ट्रिंग में वैल्यू प्रोवाइडेड थी और यहाँ पे उसको कॉल किया गया था। अब यहाँ पे आप अभी के लिए मैं दे देता हूँ चेक, टेक्स्ट साइज थोड़ी सी बढ़ा देते हैं, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे ये मेरा एक फ्रेगमेंट बन गया चैट्स नाम से। अभी हम दूसरा फ्रेगमेंट क्रिएट करते हैं जो मेरे को सेकंड टैब के ऊपर दिखाना है।
जो अनवांटेड कोड है वो आप हटा सकते हैं या कमेंट कर सकते हैं, या आप एज इट इज़ भी रख सकते हैं, बट रिलेवेंट रहेगा कि जिनकी ज़रूरत नहीं, जिन मेथड की आपको रिक्वायरमेंट नहीं है वो मेथड्स जो है वो हटा दें। ये सिर्फ और सिर्फ डेटा पासिंग के वक्त आपको काम में आएगा। तो जब डेटा पासिंग हम करेंगे या जब भी आपको ज़रूरत पड़े तब आप इन मेथड्स का यूज़ करेंगे, नहीं तो आप इनको हटा सकते हैं, ठीक है। और इसके बैकग्राउंड में जाके हम एक कलर दे देते हैं जिससे कि हम इसको आइडेंटिफाई कर सके कि स्टेटस वाला फ्रेगमेंट है, क्योंकि हम इसको स्टेटस वाले टैब के अंदर ओपन करवाएंगे। तो ये हमारा सेकंड फ्रेगमेंट भी बन चुका है, ठीक है। अभी हम चलते हैं थर्ड फ्रेगमेंट की तरफ, यानी तीसरा फ्रेगमेंट क्रिएट करते हैं। जो भी अनवांटेड कोड है वो आप हटा देंगे। एक्सएमएल के अंदर हम क्या करने वाले हैं कि डिज़ाइन थोड़ी सी चेंज कर देते हैं, जैसे कि अभी तक हमने सारे फ्रेगमेंट्स ही करे। ठीक है। तो तीनों की डिज़ाइन मैं आपको एक बार बता देता हूँ। जैसे ये हमारी फ्रेगमेंट की हो गई, चैट, चैट फ्रेगमेंट्स की, ये स्टेटस फ्रेगमेंट्स की और ये कॉल फ्रेगमेंट्स की, ठीक है। तो तीनों की डिज़ाइन हमने अलग-अलग कलर से कर दी है। आपको जैसा काम करना, जैसी डिज़ाइन करनी है वैसा आप डिज़ाइन कर सकते हैं इसके अंदर, ठीक है। जैसा आपको उसके अंदर उस पर्टिकुलर लेआउट के अंदर जैसा कुछ चाहिए और उसके रेलेवेंट आपको जो भी काम करना है आप उसके फ्रेगमेंट की जो जावा क्लास है उसके अंदर करेंगे, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे तीन फ्रेगमेंट्स बना दिए। आप चलते हैं वापस मेन एक्टिविटी के अंदर, जहाँ पे हमको व्यू पेजर को सेटअप करना है। अब व्यू पेजर को जब भी आप सेटअप करेंगे तो आपको एक एडेप्टर बनाना पड़ेगा, व्यू पेजर एडेप्टर, जो कि एक्सटेंड होगा फ्रेगमेंट पेजर एडेप्टर से। क्योंकि आप जब भी व्यू पेजर को यूज़ करते हैं तो व्यू पेजर में एक स्लाइडर ऑप्शन होता है। व्यू पेजर हम इसलिए यूज़ करेंगे क्योंकि हम स्लाइड कर सकें। तो ये जो स्लाइड वाला जो ऑप्शन है ये एक एडेप्टर क्लास से मिलता है, जो कि क्योंकि हम यहाँ पे क्या कर रहे हैं, फ्रेगमेंट को स्लाइड करवाने वाले हैं, इसलिए हम उसको एक्सटेंड करेंगे फ्रेगमेंट पेजर क्लास से। तो एग्जैक्टली हमको क्या चाहिए, एक फ्रेगमेंट पेजर एडेप्टर का रेफरेंस चाहिए, और हम उसको एक्सटेंड कर लें इसलिए कर रहे हैं क्योंकि हम उसके सारे प्रॉपर्टीज़ को जो है एक्सेस कर सकें और जो भी हमको पर्टिकुलर पोजीशन के ऊपर जो भी हमको फ्रेगमेंट को लोड करना है वो हम वहाँ पे कोड कर सके, ठीक है। देन हम उसके ऊपर टैब्स के ऊपर क्या शो करवाना है, देन कितने टैब शो करवाना है, ये सारा काम भी जो है अपन को व्यू पेजर एडेप्टर के अंदर ही करना पड़ेगा। तो एडेप्टर और कुछ नहीं, एक जावा क्लास है, तो आपको क्या करना है प्रोजेक्ट के अंदर जहाँ पे आपकी जावा क्लास होती है वहीं पे आपको एक नया जावा क्लास क्रिएट करनी है। तो न्यू जावा क्लास, यहाँ पे क्योंकि ये व्यू पेजर एडेप्टर है इसलिए मैं आगे व्यू पेजर लगा देता हूँ, व्यू पेजर चैट्स। अब देखो मैंने यहाँ पे मैसेंजर क्यों लिखा है बीच में, आगे देखो व्यू पेजर लिखा है जिससे कि हम ये आइडेंटिफाई कर सके कि ये व्यू पेजर का एडेप्टर है। सबसे पहले मैं बात करता हूँ एडेप्टर की। एडेप्टर पीछे इसलिए आया है क्योंकि आप देखेंगे यहाँ पे मल्टीपल क्लासेस आपकी होती है इस जावा फोल्डर के अंदर। जो पीछे अगर फ्रेगमेंट है तो वो आइडेंटिफाई करती है कि फ्रेगमेंट क्लासेस है, पीछे अगर एक्टिविटी तो डिफाइन करती है एक्टिविटी क्लासेस है, पीछे अगर एडेप्टर है तो डिफाइन करती है एडेप्टर क्लासेस है। तो वैसे ही एडेप्टर है। अब एडेप्टर केवल यहाँ ही काम नहीं आता, आप रिसाइकलर व्यू को मैनेज करेंगे तब एडेप्टर यूज आएगा, और फर्दर बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जहाँ पे आपको एडेप्टर क्लास की जरूरत पड़ती है। तो पीछे एडेप्टर ये डिफाइन करता है कि ये किसी ना किसी चीज़ का एडेप्टर है, ठीक है। देन आगे व्यू पेजर इसलिए लगाया कि ये डिफाइन करने के लिए एडेप्टर किसके लिए बनाया गया है, व्यू पेजर के लिए बनाया गया है। अब अगर इसी प्रोजेक्ट के अंदर आपने मल्टीपल व्यू पेजर लगाए, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट जगह पे डिफरेंट डिफरेंट व्यू पेजर लगाए और उनका डिफरेंट काम है, जैसे कहीं तीन टैब लगाए, कहीं पांच टैब लगाए, इन केस बहुत रेयर ऐसी सिचुएशन होगी अगर इन केस आपने लगाए तो उसमें भी मैंने बीच में लगाया मैसेंजर, ये मैसेंजर के लिए व्यू पेजर एडेप्टर है। तो ऐसे नेमिंग कन्वेंशन करने से क्या होगा कि आप नेम से पहचान पाएंगे कि अंदर काम क्या हो रहा है, ठीक है। तो ये बहुत ज़रूरी है, नेमिंग कन्वेंशन रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इस एंड्रॉयड के सेशन के अंदर जो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आप हर एक सेशन में देखते जाएंगे वो ये है कि नेमिंग कैसे करना है। हर चीज़ में, हर क्लास में आपको कुछ नया सीखने को मिलता है, लेकिन जो नेमिंग कन्वेंशन है वो हर क्लास में आपको सीखने को मिलेगा एक ही पैटर्न से, कि आपको इस पैटर्न से अगर आप यूज़ करते हो तो आपके लिए बेनिफिशियल है, प्लस जो आपके कोड को रीड करता है, मतलब जो जैसे आप किसी कंपनी से किसी को प्रोजेक्ट हैंड ओवर करते हैं, आप किसी दूसरे प्रोजेक्ट में चले जाते हैं, तो जो दूसरा डेवलपर उसको समझने की कोशिश करेगा, यानी कि ये कोड रीडेबल करता है। ये जो आपका नेमिंग कन्वेंशन है ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट प्ले करता है कोड रीडेबल करने के लिए, मतलब आपका कोड रीडेबल होगा अगर आप ऐसे नेमिंग कन्वेंशन रखते हैं तो, ठीक है। अब ये नाम से एडेप्टर है, यानी कि नाम से व्यू पेजर एडेप्टर है। इसको एक्चुअल में व्यू पेजर एडेप्टर करने के लिए हमको एक्सटेंड करना पड़ता है फ्रेगमेंट पेजर एडेप्टर। तो जैसे ही मैंने इसको एक्सटेंड किया फ्रेगमेंट पेजर एडेप्टर से, तो आप देख सकते हैं कि यहाँ पे रेड लाइन आ गई। दैट मीन्स ये एक इंटरफेस क्लास है या फिर इसके अंदर कुछ एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स हैं जिनको हमको ओवरराइड करना ही पड़ेगा। तो जब तक हम इसके एब्स्ट्रैक्ट मेथड को ओवरराइड नहीं करेंगे तब तक ये रेड लाइन जाएगी नहीं। तो आपको क्या करना है, यहाँ पे ऑल्ट प्लस एंटर करना है। कहीं पे भी आप इस रेड लाइन में कहीं पे भी बीच में क्लिक करके ऑल्ट प्लस एंटर करेंगे तो इंप्लीमेंट मेथड्स आएगा, आपको इस पर क्लिक कर देना है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो जो इसके एब्स्ट्रैक्ट मेथड्स हैं गेट आइटम और गेट काउंट, वो आपको यहाँ पे ओवरराइड करने पड़ेंगे। तो जैसे ही मैंने ओके किया, दोनों मेथड जो है वो यहाँ पे आ चुके हैं।
आप नॉन नल को हटा सकते हैं। ये मेथड तभी कॉल होगा जब नल इसको पॉइंट नहीं कर सकता, मतलब नल आ ही नहीं सकता इस पोजीशन पे। तो हम इस व्यू पेजर को यूज़ कर रहे हैं तो हमको पता है कि गेट आइटम कॉल होगा क्योंकि मल्टीपल पोजीशंस दे रहे हैं हम यहाँ पे, ठीक है। तो ये दो मेथड जो है गेट काउंट और गेट आइटम, इन दोनों को समझेंगे। उससे पहले आप देख सकते हैं कि रेड लाइन अभी तक गई नहीं है। तो यहाँ पे क्या है ना, आपको एक कंस्ट्रक्टर कॉल की भी जरूरत है। आप जैसे ही ऑल्ट प्लस एंटर करेंगे तो ये आपको कहेगा क्रिएट कंस्ट्रक्टर मैचिंग सुपर। अब ये क्या चीज़ है ये मैं आपको समझाता हूँ। यहाँ पे देखो, ये कंस्ट्रक्टर के अंदर ये नॉर्मल कंस्ट्रक्टर नहीं है, यानी कि ये जो आपके फ्रेगमेंट के अंदर जो आता है डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर जो आपको रिक्वायर्ड होता है वो कंस्ट्रक्टर नहीं है। ये कौन सा है, पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर है, यानी इसको एक फ्रेगमेंट मैनेजर चाहिए होता है। अब ये इंपॉर्टेंट क्यों है उसको समझते हैं कि जब फ्रेगमेंट को आप सेट करते हो, जैसे कि हमने प्रीवियस सेशन में देखा, जब हमने फ्रेगमेंट सीखा था तो हमने देखा था कि जब भी आप फ्रेगमेंट को लोड करते हैं तो आपको रन टाइम पे डायनामिकली जब भी आप लोड करते हैं तो आपको फ्रेगमेंट मैनेजर की जरूरत पड़ती है, क्योंकि फ्रेगमेंट मैनेजर से ही आपको फ्रेगमेंट ट्रांजेक्शन मिलता है और फ्रेगमेंट ट्रांजेक्शन के बाद ही आप ऐड, रिप्लेस या रिमूव कर सकते हैं। तो फ्रेगमेंट मैनेजर जो है वो हमेशा मैंने आपको कहा था एक्टिविटी के रेफरेंस से मिलता है, क्योंकि जब भी हमने फ्रेगमेंट मैनेजर लिया था तो आपको पता होगा गेट सपोर्ट फ्रेगमेंट मैनेजर या गेट फ्रेगमेंट मैनेजर से वो फ्रेगमेंट मैनेजर का रेफरेंस आता है। तो यहाँ पे ये मैं फर्दर दूसरी क्लास के अंदर हूँ, तो यहाँ पे मैं उस फ्रेगमेंट मैनेजर को एक्सेस कैसे करूंगा, तो इसीलिए जब भी, भी हम इस क्लास को यूज करेंगे जहाँ पे भी, तो जहाँ पे भी मैं इसको कॉल करूंगा, जैसे कि व्यू पेजर के ऊपर इस एडेप्टर को सेट करने के लिए मैं इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाऊंगा, तो क्या कॉल होता है, जब भी हम किसी क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं तो उसका कंस्ट्रक्टर कॉल होगा। तो अगर नॉर्मली मैं इसको फ्रेगमेंट मैनेजर का ये अगर हम नहीं बनाते तो क्या होता है, एक नॉर्मल ऑब्जेक्ट बनता है और ब्रैकेट में कुछ नहीं जाता, क्योंकि डिफॉल्ट कंस्ट्रक्टर में कुछ भी वैल्यू पास नहीं होती है। लेकिन यहाँ पैरामीटराइज कंस्ट्रक्टर के अंदर क्या हो रहा है, फ्रेगमेंट मैनेजर चाहिए इसको, यानी कि अब हम क्या करेंगे, जैसे इस क्लास का ऑब्जेक्ट मैं कॉल करूंगा वहां से मेन एक्टिविटी से, तो साथ में क्या जाएगा, एक फ्रेगमेंट मैनेजर जाएगा, जो कि हमको मेन एक्टिविटी या एक्टिविटी क्लास में ही मिलता है। तो सबसे पहला मेथड यही कॉल होगा और यहाँ पे इसको किसका रेफरेंस मिल जाएगा, फ्रेगमेंट मैनेजर का। और यहाँ पे जितने भी मेथड्स है जहाँ पे इसको फ्रेगमेंट की जरूरत होगी, तो अब ये फ्रेगमेंट मैनेजर की हेल्प से फ्रेगमेंट को ऐड, रिप्लेस, रिमूव जैसा चाहे वो कर सकता है, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ पे इस कंस्ट्रक्टर का रोल इंपॉर्टेंट है और ये कंस्ट्रक्टर मैंडेटरी होता है, इसलिए आपको रेड लाइन आ जाती है, आपको लगाना ही पड़ता है, क्योंकि बिना फ्रेगमेंट मैनेजर के आप फ्रेगमेंट्स को मैनेज नहीं कर सकते। तो इसीलिए, और फ्रेगमेंट मैनेजर कहाँ मिलता है आपको, मेन एक्टिविटी या एक्टिविटी क्लासेस में, तो इसीलिए इसको कंस्ट्रक्टर के एक इंस्टेंस वेरिएबल बनाया गया है, ताकि जब भी इसका ऑब्जेक्ट कॉल हो तो साथ में इसका फ्रेगमेंट मैनेजर जरूर आए, ठीक है। तो अब चलते हैं दूसरे मेथड को समझते हैं यहाँ पे कि ये क्या चीज़ है, गेट आइटम। तो इस गेट आइटम मेथड को अगर हम देखेंगे तो इसका रिटर्न टाइप क्या है, फ्रेगमेंट। और ब्रैकेट में क्या जा रही है, पोजीशन जा रही है। मतलब कि जब भी ये मेथड कॉल होगा तो पोजीशन लेके आएगा और रिटर्न में क्या जाएगा, फ्रेगमेंट जाएगा। तो यहाँ जो हमको कोड करना है वो ये करना है कि हमको किस पोजीशन पे क्या फ्रेगमेंट लोड करवाना है। तो कैसे करना है, इस रिटर्न को हम हटाते हैं। यहाँ पे आपको करना है इफ पोजीशन, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट पोजीशन के ऊपर आपके डिफरेंट डिफरेंट फ्रेगमेंट्स होंगे। अब पोजीशन कितनी होगी वो आपको डिसाइड करनी है यहाँ नीचे। इसको करने से पहले हम यहाँ पे पोजीशन डिफाइन कर लेते हैं। तो ये जो तीसरा मेथड है वो क्या कहलाता है, गेट काउंट। अब गेट काउंट का रिटर्न टाइप क्या है, इंटीजर, मतलब यहाँ पे आपको इंटीजर रिटर्न करना है। अब यहाँ पे जितने नंबर ऑफ tabs है, मतलब जितने फ्रेगमेंट आपको दिखाने हैं उतने ही tabs होंगे आपके, तो उतना ही अमाउंट यहाँ पे आपको देना है। यानी कि अगर मेरे तीन tabs हैं तो मेरे को तीन देना है, मेरे फाइव tabs है तो मेरे को फाइव देना है, ठीक है, सेवन tabs है तो सेवन देना है। तो आप जो भी अमाउंट है वो यहाँ देंगे, मतलब जितना भी काउंट है टैब का वो यहाँ देंगे। एक्चुअल में यार काउंट जो है वो आपका किसका जा रहा है, फ्रेगमेंट्स का जा रहा है। फ्रेगमेंट्स क्योंकि लोड किस पे हो रहे हैं, व्यू पेजर पे, इसलिए किसका हो गया काउंट, व्यू पेजर का। बट एक्चुअल में देखा जाए क्योंकि व्यू पेजर जो है वो आप किससे सेट होगा, टैब से सिंक्रोनाइज रखना पड़ेगा आपको। जितने मेरे व्यू पेजर में फ्रेगमेंट स्लाइड होंगे उतने ही मेरे tabs होने चाहिए, इसलिए ये एक्चुअल में क्या हो जाता है आपके नंबर ऑफ tabs. तो जितने भी tabs आपको प्रोवाइड करने हैं वो आप यहाँ देंगे, ठीक है। तो पहला चीज़ तो आपको ये चीज़ देनी है, उससे पहले आपने फ्रेगमेंट जितने क्रिएट करना है वो इतने ही क्रिएट करने हैं। जैसे कि अगर तीन फ्रेगमेंट्स बना रहे हो आप तो तीन टैब अगर आपको लेने हैं तो आपको तीन फ्रेगमेंट क्रिएट करने हैं। तो हमने यहाँ पे तीन फ्रेगमेंट पहले से क्रिएट कर रखे हैं, ठीक है। अब एंड्रॉयड के नॉर्म्स के हिसाब से मैं आपको बताता हूँ कि नेविगेशन के अंदर तीन चीज़ें मिलती है, tab, bottom navigation and navigation drawer. तो एंड्रॉयड कहता है कि अगर आपको थ्री से फाइव आइटम्स दिखाने हैं तो आप टैब को यूज़ करो, अगर आपको फाइव से सेवन के बीच में दिखाना है तो आप बॉटम नेविगेशन को यूज़ करो, और अगर सेवन से ज़्यादा आइटम्स है तो आप नेविगेशन ड्रॉवर को यूज़ करो, ठीक है। तो जब भी आपको तीन से पाँच के बीच में अगर आइटम्स नेविगेशन का दिखाना है तो आप टैब को यूज़ कर सकते हो। ऐसा नहीं है कि पाँच तक ही आप tabs दिखा सकते हो, उससे ज़्यादा अगर दिखाना है तो आपको बॉटम नेविगेशन ही यूज़ करना है, ऐसा मैंडेटरी नहीं है। आप फिर tabs के अंदर स्क्रॉल लगा सकते हो, तो आपके tabs जो है वो स्क्रॉलेबल हो जाएंगे, मतलब मल्टीपल tabs आ जाएंगे, देन आप उसको स्क्रॉल कर सकते हो उस tablayout के अंदर, ठीक है। तो बट अगर नॉर्म्स की बात करें, यूआई, अगर यूआई के नॉर्म्स की बात करें एंड्रॉयड के हिसाब से, तो तीन से पाँच के बीच में आपको टैब को यूज़ करना चाहिए, पाँच से सात के बीच में है तो आपको बॉटम नेविगेशन यूज़ करना चाहिए, और सात से ज़्यादा है तो आपको नेविगेशन ड्रॉवर को यूज़ करना चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पे आपका गेट काउंट में आ जाएगा नंबर ऑफ tabs, और यहाँ हम क्या करेंगे, if position is equals to equals to zero, मतलब कि अगर वो जीरो के लिए सेटअप कर रहा है तो पोजीशन क्या आएगी, जीरो आएगी। क्योंकि यहाँ पे तीन है तो पोजीशन क्या क्या हो जाएगी, जीरो वन एंड टू।
पाँच होते हैं टैब्स, यानी कि पाँच काउंट होता तो, तो पोजीशन क्या हो जाती, zero one two three and four, क्योंकि इंडेक्सिंग हमेशा कहाँ से स्टार्ट होती है, जीरो से होती है। तो जीरो पाँच है तो जीरो से फोर तक, थ्री है तो जीरो से टू तक, ठीक है। तो if position is equals to equals to zero, तो मैं क्या कर दूँगा यहाँ पे रिटर्न कर दूँगा। हमको रिटर्न क्या करना है, एक फ्रेगमेंट का ऑब्जेक्ट। तो मैं फर्स्ट जो मेरा टैब है, मतलब जो फर्स्ट मेरा फ्रेगमेंट है वो क्या होने वाला है, मेरा ए फ्रेगमेंट होने वाला है, यानी कि चैट्स फ्रेगमेंट होने वाला है। तो मैं यहाँ रिटर्न क्या कर दूँगा, रिटर्न न्यू चैट फ्रेगमेंट का ऑब्जेक्ट रिटर्न कर दूँगा। Then else if position is equals to equals to one, तो यहाँ रिटर्न क्या कर देंगे हम, जो हमको सेकंड टैब पे दिखाना है, यानी कि सेकंड फ्रेगमेंट जो हमको दिखाना है, तो न्यू स्टेटस फ्रेगमेंट। और बचा कौन सा, एल्स स्टेटमेंट, तो रिटर्न न्यू कॉल्स फ्रेगमेंट। जब आप इफ एल्स में कोई रिटर्न स्टेटमेंट डालते हैं तो हमेशा ध्यान रखना कि जो आपका लास्ट स्टेटमेंट है वो एल्स होना चाहिए, या फिर आपके इफ एल्स इफ एल्स के अंदर कहीं ना कहीं एल्स होना ज़रूरी है, क्योंकि जब भी, भी रिटर्न करना है कोई भी मेथड के अंदर, तो अगर आप इफ एल्स इफ एल्स जैसे मैं अगर यहाँ पे केवल यही यूज़ करता else if position is equals to equals to two, ऐसे भी पॉसिबल था, ज़रूरी थोड़ा ना एल्स लगाना ही, तो इफ लगाया एल्स इफ लगाया एल्स इफ लगाया, लेकिन क्योंकि हमको यहाँ पे रिटर्न करना है तो यहाँ पे हमेशा एरर शो करेगी कि हमारे पास कोई ऐसा एल्स मेथड मिला ही नहीं। मतलब कभी अगर ऐसा हुआ कि कोई पोजीशन इस पे से मैच नहीं हुई तो एक एल्स तो होना ही चाहिए जहाँ पे आपको एक रिटर्न स्टेटमेंट पास करना ही चाहिए, ताकि इन आइदर सिचुएशन जब कोई भी कंडीशन ट्रू नहीं हो तो वो कंडीशन ट्रू हो, एल्स में आए और वो रिटर्न स्टेटमेंट पास हो जाए, क्योंकि ये मेथड के अंदर आपको रिटर्न लगाना ही है, ठीक है। तो जब भी आप इफ एल्स लगाते हैं और उसके अंदर रिटर्न पास करते हैं तो ये चीज़ का ध्यान रखना कि आपके इफ एल्स इफ एल्स में हमेशा जो लास्ट रहेगा वो आपका एल्स स्टेटमेंट रहेगा। और वैसे भी हम अगर देखें तो अगर मैं एल्स में पोजीशन इक्वल्स टू टू रखूँ या केवल एल्स रखूँ, बात तो एक ही है, क्योंकि तीन ही तो है, तीन नंबर ऑफ टैब्स है, तो पोजीशन क्या रहेगी, जीरो वन या टू। तो जीरो पहले से आ चुका है, वन आ चुका है एल्स इफ कंडीशन के अंदर, तो अब एल्स में क्या आ जाएगा और ऑटोमेटिकली आपका फॉर टू के लिए आ जाएगा। तो अगर इंडेक्स जो है पोजीशन जो आती है वो टू आती है तो ऑटोमेटिकली इफ पहले वाली कंडीशन ट्रू नहीं होगी, एल्स इफ भी ट्रू नहीं होगी, तो बचा कौन सा, एल्स, तो एल्स आपका ट्रू हो जाएगा, मतलब एल्स जो आपका कोड है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा, एल्स वाला जो ब्लॉक है वो एग्जीक्यूट हो जाएगा। तो ऑटोमेटिकली एल्स के अंदर जब टू होगा तभी एल्स एग्जीक्यूट होगा और तभी क्या कॉल होगा, कॉल्स फ्रेगमेंट एग्जीक्यूट होगा, ठीक है। जो बाय डिफॉल्ट जितने भी मेथड्स आते हैं उनमें हमने कोडिंग कर दी है कि हमको किस पोजीशन पे क्या फ्रेगमेंट दिखाना है और कितने फ्रेगमेंट्स होंगे इन टोटल इस व्यू पेजर के अंदर। अब हमको यहाँ पे क्या सेट करना है, टैब के ऊपर जो टाइटल सेट होगा वो भी हम यहाँ से करेंगे। कैसे, गेट पेज टाइटल एक मेथड होता है यहाँ पे। अब देखो गेट पेज टाइटल के अंदर भी यहाँ पे ननेबल का ऑप्शन है, आप हटा सकते हैं, आप रख सकते हैं।
हमको पता है कि मेथड यूज़ होगा, इसलिए यहाँ पे नल पॉइंटर एक्सेप्शन नहीं आएगी। अब यहाँ पे जो गेट पेज टाइटल है, ये साथ में क्या लाता है, एक पोजीशन लाता है और उसका रिटर्न टाइप क्या है, कैरेक्टर सीक्वेंस। मतलब क्या हुआ, यहाँ पे पोजीशन मिल रही है आपको और पोजीशन के अकॉर्डिंग आपको रिटर्न क्या करना है, कैरेक्टर सीक्वेंस रिटर्न करना है, यानी कि जीरोथ इंडेक्स पे क्या टाइटल होना चाहिए, फर्स्ट इंडेक्स पे क्या टाइटल होना चाहिए, and on and on and on, ठीक है। तो यहाँ पे पोजीशन की मैं बात करूँ तो इसमें भी अपन वही चीज़ करेंगे जैसा कि हमने यहाँ पे गेट आइटम के अंदर किया था। तो जो गेट आइटम मेथड था उसमें भी क्या है, पोजीशन आ रही थी आपके पास में और रिटर्न क्या करना था आपको, फ्रेगमेंट रिटर्न करना था। यहाँ पे भी पोजीशन आ रही है, आपको रिटर्न क्या करना है, जो टाइटल आपको उस पर्टिकुलर पोजीशन के ऊपर दिखाना है, यानी पोजीशन मतलब जीरो पोजीशन है, यानी कि फर्स्ट टैब पे आपको क्या दिखाना है, फर्स्ट पोजीशन है यानी कि आपको सेकंड टैब पे क्या दिखाना है, और सेकंड पोजीशन है यानी कि थर्ड टैब पे क्या दिखाना है, ठीक है। ये क्वाइट कंफ्यूजिंग है क्योंकि इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है और हम उस टैब को जीरो तो नहीं बोलेंगे, फर्स्ट टैब, सेकंड टैब और थर्ड टैब बोलेंगे, इसलिए हम इंडेक्सिंग जीरो से स्टार्ट होती है और नंबरिंग जो है वो हमारी वन से स्टार्ट होती है। तो हम यहाँ क्या करेंगे, if position is equals to equals to zero, मतलब कि टैब वन है तो टैब वन पे आपको क्या टाइटल देना है वो आप यहाँ पे रिटर्न कर देंगे as a string. Character sequence मतलब क्या हो गया, कैरेक्टर की सीक्वेंस यानी कि स्ट्रिंग। तो यहाँ पे मैं स्ट्रिंग को रिटर्न करूंगा, नॉर्मल नाम दे देते हैं अपन चैट्स, ठीक है, सिंपल सा मैंने यहाँ पे चैट्स दे दिया। Else if position is equals to equals to one, तो यहाँ हम रिटर्न कर देंगे जो हमको सेकंड टैब पे दिखाना है। तो सेकंड टैब पे मेरे को दिखाना है स्टेटस। एंड लास्ट, जब पहले भी मैंने आपको बताया, जब भी, भी हम रिटर्न जिस भी मेथड के अंदर रिटर्न कुछ करना होता है उसमें अगर अपन एल्स if के अंदर रिटर्न स्टेटमेंट लगा रहे हैं तो हमको एल्स स्टेटमेंट देना बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हमारा जो भी लास्ट वाला रहेगा वो हम एल्स के थ्रू देंगे। तो एल्स में मैं रिटर्न डाल देता हूँ। जो थर्ड वाला है, थर्ड वाला है कॉल्स। तो यहाँ पे हमारा व्यू पेजर का जो काम था, एडेप्टर के अंदर का जो काम था, वो हमने एग्जीक्यूट कर लिया है, वो हमने कोड लिख लिया है। अब इसको यूज़ करना है। अभी तक ये कोड यूज़ में नहीं है, सिर्फ मैंने सिर्फ मैंने एक view pager class, view pager जो एडेप्टर है उसका एक क्लास बनाई है, उसमें व्यू फ्रैगमेंट पेजर एडेप्टर को एक्सटेंड किया है और उसके जितने भी मैटर्स हमको चाहिए होते हैं उनको ओवरराइड किया है हमारे नीड के अकॉर्डिंग। जैसे गेट काउंट चाहिए होता है हमको काउंट डिफाइन करने के लिए, तो वहाँ पे हमने रिटर्न किया है थ्री, क्योंकि हमको तीन टैब्स दिखाने हैं। देन गेट आइटम के अंदर हमको पोजीशन मिलती है, हमको उस पोजीशन के ऊपर रिटर्न करना था फ्रेगमेंट, तो हमने वहाँ पे फ्रेगमेंट रिटर्न किया कि मेरे को जीरो पोजीशन पे क्या दिखाना है, फर्स्ट पोजीशन पे क्या दिखाना है, सेकंड पोजीशन पे क्या दिखाना है। और एक मेथड हमने खुद से मैनुअली ओवरराइड किया है, वो है गेट पेज टाइटल। उससे क्या होगा, जो टैब की जो टाइटल है वो चेंज हो जाएगी, मतलब जीरोथ इंडेक्स पे जो टैब है यानी कि फर्स्ट जो टैब है आपका वो उस पर टाइटल क्या आना चाहिए, देन सेकंड टैब पे क्या टाइटल आना चाहिए, देन थर्ड टैब पे क्या टाइटल आना चाहिए, ठीक है। अब ये कोड बना लिया है हमने, कोड बना के रख लिया है एक क्लास के अंदर, इसको यूज कहाँ करना है, इस क्लास के अंदर, क्योंकि हमारी जो टैब और व्यू पेजर वो कहाँ लगे हैं, मेन एक्टिविटी में, तो हमको इस क्लास को यहाँ पे ऑब्जेक्ट बना के कॉल करना पड़ेगा और सेट करना पड़ेगा हमारे व्यू पेजर के ऊपर। तो करते हैं, सबसे पहले हमको इस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाना पड़ेगा ताकि मैं इसको इसको एडेप्टर नाम दे देते हैं ताकि मैं इसको व्यू पेजर के ऊपर सेट कर पाऊँ। एडेप्टर किसके लिए बनाया था? व्यू पेजर के लिए। तो सेट किस पे करेंगे? व्यू पेजर के ऊपर। तो पहले उस क्लास का ऑब्जेक्ट बनाते हैं। तो देखो जैसे ही मैं इसका कंस्ट्रक्टर कॉल कर रहा हूँ तो अब आपको समझ में आएगा फ्रेगमेंट मैनेजर मांगने लग गया है। यहाँ पे वो जो मैंडेटरी कॉल थी इस कंस्ट्रक्टर की कि इसके अंदर फ्रेगमेंट मैनेजर का जो इंस्टेंस वेरिएबल पुट किया गया है, ये क्यों रिक्वायर्ड था? इसलिए रिक्वायर्ड था क्योंकि जब हम इसको ऐसे ऑब्जेक्ट बना के कॉल करेंगे तो यहाँ से हम गेट सपोर्ट फ्रेगमेंट मैनेजर का रेफरेंस देंगे। तो यहाँ से फ्रेगमेंट मैनेजर जो है वो उस पर्टिकुलर एडेप्टर क्लास में जाएगा, क्योंकि अब एडेप्टर सेट करने वाला है तो उसको भी तो फ्रेगमेंट मैनेजर चाहिए होता है, और फ्रेगमेंट मैनेजर आपको एक्टिविटी क्लास में मिलेगा, नॉर्मल जो आपने क्लास क्रिएट करी वहाँ पे नहीं मिलेगा। तो इसलिए वहाँ पे वो जो कंस्ट्रक्टर कॉल था वो मैंडेटरी हो गया था, ठीक है। अब एडेप्टर हमने बना दिया, अब इसको किस पे सेट करना है? व्यू पेजर के ऊपर सेट करना है। तो कर देते हैं view pager dot set adapter, और यहाँ पे एडेप्टर को सेट कर देते हैं। तो ये एडेप्टर हमारा सेट हो गया है, लेकिन अभी तक टैब और व्यू पेजर का जो सिंक्रोनाइजेशन है वो नहीं हुआ है। मतलब कि अगर आप देखेंगे तो टैब और व्यू पेजर दोनों साथ लगे हैं और दोनों को साथ में तो चलाना है मेरे को। तो अगर मैं स्लाइड कर रहा हूँ यहाँ पे तो ऊपर टैब चेंज होना चाहिए, अगर टैब पे क्लिक कर रहा हूँ तो नीचे वाला चेंज होना चाहिए। तो इस सिंक्रोनाइज करने के लिए आपको क्या करना पड़ता है, टैब के अंदर एक मेथड होता है सेटअप विथ व्यू पेजर। इसके अंदर आपको जो व्यू पेजर आपने सेट किया है, जिस पे एडेप्टर सेट किया है, उसको आप सेट कर देंगे। और अब हम इसको चला के देखते हैं। तो अब इसको प्रैक्टिकली इंप्लीमेंट करने के लिए मैं एमुलेटर पे इसको रन करके आपको दिखाता हूँ। तो यहाँ पे हमारा ऐप स्टार्ट हो चुका है। तो आप देख सकते हैं कि जो tablayout होता है वो यहाँ पे आ चुका है। यहाँ पे हमारा जो बाय डिफॉल्ट फ्रेगमेंट जो ओपन आया है वो फर्स्ट जो फ्रेगमेंट होता है, जो डिफॉल्ट जो आपका ओपन होता है वो फर्स्ट फ्रेगमेंट ओपन आता है, मतलब जो फर्स्ट टैब है वो बाय डिफॉल्ट सिलेक्टेड आता है, ठीक है। आप यहाँ कहीं पे भी क्लिक कर सकते हैं। तो ये देखो फ्रेगमेंट जो है वो स्वाइप हो रहे हैं, यानी कि चेंज भी हो रहे हैं और स्लाइड हो रहे हैं। अगर आप यहाँ पे यहाँ ड्रैग करेंगे तो ये, ये आपका व्यू पेजर वाला प्रॉपर्टी है। व्यू पेजर में ये ऑप्शन मिलता है कि आप ऐसे स्लाइड करके फ्रेगमेंट को स्विच कर सकते हैं। मैं एमुलेटर पे कर रहा हूँ, इसमें थोड़ा सा स्लाइड जो है वो ड्रैग पकड़ के मेरे को ड्रैग करना पड़ रहा है। अगर आप स्क्रीन पे करेंगे तो टच स्क्रीन में यही चलता है, ऐसे आप थंब से ऐसे स्लाइड करते हैं तो स्लाइड करने पे आप देख सकते हैं कि जो आपके tabs हैं वो चेंज हो रहे हैं। तो इस सेशन में हमने देखा है कि कैसे tablayout को इंटीग्रेट किया जाता है एंड्रॉयड के अंदर, कहाँ यूज आता है tablayout, कैसे आप उसको इंटीग्रेट कर सकते हैं और क्या एप्लीकेशन है, कहाँ किस किस जगह पे tablayout यूज होता है और कैसे आप और इम्प्रूव कर सकते हैं अपनी यूआई को tablayout को इंटीग्रेट करके। तो आज की क्लास के लिए इतना ही। Thank you.